Welcome to OnlyIAS, स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2022 में। International Relations के करंट अफेयर्स के रिवीजन का ये हमारा पांचवां लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम जनवरी महीने के International Relations के करंट अफेयर्स को रिवाइज करेंगे।
आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए है कि हमारे पास इस Prelims 2022 के लिए कुछ कोर्सेज हैं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। सबसे पहले इसमें एक प्रीलिम्स क्रैश कोर्स की बात हो रही है जिसका नाम तेजस है। इसमें आपको 250 प्लस आवर्स के वीडियो लेक्चर्स, इसमें आपके करंट अफेयर्स और स्टैटिक दोनों इंक्लूडेड हैं, काफ़ी सारे टेस्ट फुल लेंथ और सेक्शनल, और वीकेंड डाउट सेशंस वगैरह सब कुछ है इसमें। इसमें आपको फ्री सी सैट के क्लासेस और उनके टेस्ट सीरीज भी मिलती है। बट स्टिल अगर आप केवल टेस्ट सीरीज में ज्वाइन करना चाहते हो, आपको वीडियो लेक्चर्स नहीं चाहिए, आपका रिवीजन ऑलरेडी चल रहा है अच्छा, तो आप उसके लिए लास्ट माई लीप ज्वाइन कर सकते हो। इसमें आपके 19 सेक्शनल टेस्ट हैं, 5 करंट अफेयर्स के टेस्ट हैं, 15 फुल लेंथ टेस्ट हैं, 4 सी सैट के टेस्ट हैं। इसको ज्वाइन करने के लिए आप D P P dot only I S dot in पर ज्वाइन कर सकते हो। एट द सेम टाइम एक सी सैट के लिए प्रोग्राम है जो कि ऐसे स्टूडेंट्स को केटर करता है जिनका सी सैट वीक है। तो सी सैट एक्सपर्ट प्रोग्राम आपके सभी सी सैट के टॉपिक्स को कवर करता है वीडियो लेक्चर्स के फॉर्म में, और छोटे-छोटे हैंडआउट्स भी हर लेक्चर के बाद आपको मिलते हैं प्रैक्टिस के लिए, और लास्ट में कुछ फुल लेंथ टेस्ट हैं इसमें। इसके अलावा अगर आप 2023 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप हमारे प्रारंभ बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको एक फुल फाउंडेशन बैच के तरीके से सारी रिक्वायरमेंट्स यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से फुलफिल की जाती है। इसमें वीडियो लेक्चर्स भी हैं, स्टडी मटेरियल्स भी हैं, टेस्ट सीरीज भी हैं, मेंटोरशिप भी है, इंटरव्यू गाइडेंस भी है, सब कुछ इसमें आपको मिलेगा। अगर आप इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हो तो आप video dot only I S dot in पे विजिट करो। याद रखना कि तेजस प्रोग्राम के लिए भी आपको video dot only I S dot in पर ही विजिट करना है। अगर आपको कोई भी डाउट आता है इन सभी बैचेस से रिलेटेड तो आप हमें सिंपली इस नंबर पर कॉल कर सकते हो या फिर info at the rate only I S dot com पर हमें मेल ड्रॉप भी कर सकते हो। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं।
आरसीईपी के बारे में है, जिसका फुल फॉर्म है रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप। ये 1 जनवरी 2022 से इफेक्ट में आ गया। काफ़ी जद्दोजहद लगी हुई थी कि India को कन्विंस कर लिया जाए और India भी इसका हिस्सा बन जाए, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा फ्री ट्रेड जोन बन रहा है। लेकिन India ने इसका हिस्सा बनने से इनकार कर दिया, क्योंकि India में इसके बाद चाइना को एक मौका मिल जाता अपना सामान डंप करने का। बैकग्राउंड की बात करें तो आरसीईपी के निगोशिएशंस 2012 में ही शुरू हो गए थे, जब कंबोडिया में आसियान की समिट हो रही थी। इस ट्रेड डील में इनिशियल फेज में 16 पार्टनर्स थे, जिसमें India भी एक हिस्सा था। India भी इस ट्रेड डील का हिस्सा था, बातचीत चल रही थी। इन 16 में 10 तो आसियान की ही कंट्रीज हैं, those are Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, यहाँ पे एस ऐड करिएगा, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand और वियतनाम। इसके अलावा जो 6 देश थे, those were China, Japan, South Korea, Australia, New Zealand and India. तो India ने भी खुद को बाहर कर लिया, तो ये 16 से 15 ही बचे हैं।
एम एंड ऑब्जेक्टिव क्या था इसमें? ये था कि ये 15 देश, या जब बात चल रही थी 16 की, तब 16 देश ट्रेड टैरिफ्स को कम करेंगे, ठीक है, और जो ट्रेड सर्विसेज हैं उन्हें ओपन किया जाएगा, इन्वेस्टमेंट को प्रमोट करेंगे, जो कॉस्ट और टाइम है कंपनीज का एक दूसरे देश में एक्सपोर्ट इंपोर्ट करने का उसे हम कम करेंगे, बिकॉज उन्हें कोई सेपरेट रिक्वायरमेंट फुलफिल नहीं करनी पड़ेगी, एक कॉमन रिक्वायरमेंट होगी जो हर देश में लागू होगी। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के मुद्दे को तो लिया गया है कि कोई भी देश किसी दूसरे देश की इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को हर्ट नहीं करेगा, लेकिन इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन और लेबर राइट, इस मुद्दे को इसके बाहर रखा गया, क्योंकि इन्हीं चीज़ों का बहाना बनाकर जो यूरोपियन कंट्रीज़ हैं या फिर वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं वो एशिया की कंट्रीज़ के एक्सपोर्ट को ब्लॉक करते हैं। आरसीईपी की सिग्निफिकेंस अगर आप देखें तो जो ग्लोबल ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है, यानी कि जो ग्लोबल जीडीपी है, ये उसका 30% कवर करेगा। 26.2 ट्रिलियन वर्थ होगी इसकी, और लगभग 1/3 दुनिया की पॉपुलेशन इसका हिस्सा बन जाएगी, 2.2 बिलियन लोग। अगर इंडिया भी इसका हिस्सा होता तो शायद और बड़ी आबादी ये कवर कर लेता। ये 90% ट्रेड टैरिफ इन देशों के बीच में खत्म कर दिया जाएगा। आरसीईपी के बेसिस पे कॉमन रूल्स बनाए जाएंगे trade, intellectual property, e commerce और कंपटीशन को लेकर। प्रश्न 2018 में आया था आरसीईपी के ऊपर नहीं बल्कि आसियान के फ्री ट्रेड पार्टनर्स के ऊपर। प्रश्न ये था कि इनमें से कौन आसियान के फ्री ट्रेड पार्टनर्स हैं? Australia, Canada, China, India, Japan और यूएसए। हमें ये तो अंदाजा लग जाता है कि कनाडा तो नहीं है, तो ये क्रॉस हो जाता है। कंफ्यूजन होती है कि यूएसए है कि नहीं है, तो यूएसए भी नहीं है। ऑस्ट्रेलिया, चाइना, इंडिया और जापान ये चार हैं, तो 1 3 4 5 ये इसका सही जवाब होगा और इस लिहाज से आंसर निकलेगा सी।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल चाइना के एक ब्रिज के बारे में है जो कि पेंगोंग लेक पे बनाया जा रहा है। अभी ये न्यूज़ में निकल के आया कि चाइना एक नया ब्रिज कंस्ट्रक्ट कर रहा है पेंगोंग सो, सो मतलब लेक पर। इसके बाद वो पेंगोंग सो की रीजन में अपनी पैठ को और स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश कर रहा है। ये जो उसका ब्रिज है ये एलएसी के काफ़ी क्लोज है, यद्यपि ये जो चाइना का एरिया है उसी में है। अगर हम इसकी डिस्टेंस देखेंगे तो ये एलएसी से लगभग 25 किलोमीटर की दूरी पर है। मतलब अगर ये लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है भारत और चीन के बीच में तो वो 25 किलोमीटर अपनी तरफ ये ब्रिज बना रहा है। लेकिन फिर भी ये चूंकि एलएसी के काफ़ी क्लोज है तो स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट हो जाता है, और जब भी इंडिया अपने स्ट्रेटेजिक डोमेन में कोई काम करे तो इस ब्रिज को जरूर से संज्ञान में ले। ये उनके ये जो पेंगोंग सो है इसके नदर्न और सदर्न बैंक को कनेक्ट करेगा। ये पेंगोंग सो है, if you can see that in the image. तो यहाँ पे काफ़ी एक नैरो पार्ट है, वहीं पर इस ब्रिज को ये कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है, ठीक है। इस जगह पे ये ब्रिज बन रहा है। दो लोकेशंस हैं, नॉर्थ बैंक पे पीपल्स लिबरेशन आर्मी जहां बैठती है दैट इज कुरनाक फोर्ट, और सदर्न बैंक पे मोल्दो। इन जगह पे वो रहते हैं और इनके बीच में जो डिस्टेंस है वो लगभग 200 किलोमीटर की है, और इसे कनेक्ट करने के लिए उन्होंने इस ब्रिज को यहाँ पे कंस्ट्रक्ट किया है। पहले उन्हें इस दूरी को तय करने में 12 घंटों का समय लग जाता था, जो इस ब्रिज के बाद महज 3 से 4 घंटों में कंप्लीट हो जाएगा। तो स्ट्रेटेजिकली चाइना के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और India को भी इस पर ज़रूर से ध्यान रखना चाहिए। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल CSTO यानी कि कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में है। अभी हाल ही में कजाकिस्तान में सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा खराब चल रही है। कजाकिस्तान में काइंड ऑफ इंस्टेबिलिटी की सिचुएशन है। वहाँ पर सरकार ने जो सब्सिडी थी एलपीजी पर उसे ख़त्म कर दिया, जिसके बाद एलपीजी के दाम दोगुने हो गए, यानी कि काफ़ी तेज़ी से बढ़ गए। इसके अलावा सरकार में काफ़ी ज़्यादा करप्शन था, लोग पहले से भी नाराज़ थे और एलपीजी के प्राइसेस में इस सडन हाइक ने उन्हें एक रीज़न दे दिया और वो सड़कों पे उतर आए। जो गवर्नमेंट स्टैब्लिशमेंट है उनमें तोड़-फोड़, आगजनी की जाने लगी और काइंड ऑफ सिविल वॉर की सिचुएशन बन गई है। इस सिचुएशन में कजाकिस्तान ने मदद मांगी है रशिया से या फिर collective security treaty organisation CSTO से। CSTO एक ग्रुपिंग है, एक इंटर गवर्नमेंटल मिलिट्री अलायंस है, जिसमें टोटल आते हैं ये देश। मैं इनके नाम आपको बता देता हूं, Armenia, Belarus, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia और तजाकिस्तान। तो छह देश इसका हिस्सा हैं। इन छह देशों में देखिए इसका बेसिक अरेंजमेंट कैसा है, मैं आपको बता देता हूं। इसे 15 जून उन्नीस सौ बानवे को साइन किया गया, जब यूएसएसआर डिसइंटीग्रेट हो गया और 15 देश उसमें से निकल गए। तो इन लोगों ने आपस में मिलकर ग्रुपिंग तैयार की और ये 2002 से इफेक्टिव हो गया। इसे ताशकंद पैक्ट या फिर ताशकंद ट्रीटी के नाम से भी पुकारा जाता है। हेडक्वार्टर्ड है रशिया के मॉस्को में। CSTO का जो ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि रीजन में पीस को बेहतर किया जाए और रीजनल सिक्योरिटी को बढ़िया किया जाए। कलेक्टिव बेसिस पे ये इंडिपेंडेंस, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी और सॉवरेंटी जो मेंबर स्टेट्स की है उसे प्रोटेक्ट करने की कोशिश करते हैं। CSTO की मेंबरशिप का मतलब ये है कि ये किसी और जो मिलिट्री अलायंस है उसका हिस्सा नहीं बन सकते। यहाँ पे आपको पता है टारगेट किसको कर रहे हैं, टारगेट कर रहे हैं नाटो को। मतलब ये छह देश नाटो की मेंबरशिप नहीं ले सकते, रशिया को तो ऑब्वियसली नहीं मिलेगी, बाकी के पांच देश भी ना लें, इस चीज को इंश्योर करती है ये ट्रीटी। सबसे इंपॉर्टेंट कि अगर किसी एक मेंबर के ऊपर कोई अटैक किया जाता है, कोई थ्रेट क्रिएट किया जाता है, तो सिक्योरिटी एश्योरेंस होता है सभी देशों की ओर से कि इसे हम सभी लोगों के ऊपर एक अटैक कंसीडर करेंगे। हालांकि प्रैक्टिकली ये कितना होता है ये तो क्वेश्चनेबल है, because अभी देखिए कजाकिस्तान के सिचुएशन में तो रशिया ने लीड किया और एक जो ट्रूप्स का डिस्पैच है वो कजाकिस्तान में सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए भेज दिया गया। अब यहाँ पे कहेंगे तो देखने में लग रहा है कि CSTO जो है वो बढ़िया काम कर रहा है और कलेक्टिव सिक्योरिटी का जो इनका प्रिंसिपल है वो एप्लीकेबल है, लेकिन ऐसा हमेशा नहीं होता। लाइक अभी आर्मेनिया और अजरबैजान में जब एक कॉन्फ्लिक्ट स्टार्ट हुआ था तो आर्मेनिया भी CSTO का पार्ट था, लेकिन CSTO उसकी मदद के लिए नहीं गया। तो ये भी अपने हिसाब से देखते हैं कि अगर इनके बहुत हित नहीं नुकसान में है तब तो ये मदद के लिए जाते हैं, नहीं तो नहीं जाते। अब सिविल वॉर की सिचुएशन है तो कोई जियोपॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट इमर्ज होगा नहीं, तो घुस गए हैं वहां पे। फर्दर जो रशिया है वो यूएस के ऊपर आरोप भी लगा रहा है कि जो कॉन्फ्लिक्ट वहां पे इमर्ज हुआ है, सिविल वॉर की जो सिचुएशन आई है, वो रशिया आरोप लगाता है कि यूएसए ने क्रिएट करवाया है। जो CSTO है वो एक कंट्री के अगेंस्ट में एग्रेशन को सभी कंट्रीज के अगेंस्ट मानता है। प्रैक्टिकल इशू क्या है वो मैंने आपको बता दिया, वही बात है कि अभी अनक्लियर है कि प्रैक्टिकली इसको फॉलो कर रहे हैं या नहीं। अर्मेनिया के केस में तो कम से कम इन्होंने फॉलो नहीं ही किया था।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल WEF Davos का जो एजेंडा समिट रहा 2022 के लिए उसके बारे में है। हाल ही में इसकी मीटिंग होती है देवोस में। देवोस एक सिटी है स्विट्जरलैंड में और वहीं पर इस मीटिंग को अभी वर्चुअल वे में हेल्ड किया गया। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने इस पूरी मीटिंग को ऑर्गेनाइज किया। जो समिट है वो पहला ग्लोबल प्लेटफॉर्म ऑफर करता है 2022 में, आई रिपीट। इसके बाद कई और सारे प्लेटफॉर्म्स आएंगे जहां पर वर्ल्ड लीडर्स मिलकर बातचीत कर सकते हैं और प्लान कर सकते हैं कि आगे आखिर करना क्या है इस साल में। एजेंडा 2022 का ये रहा कि WEF के जो इनिशिएटिव्स रहे उनको लॉन्च किया गया कि कैसे हम नेचर पॉजिटिव सॉल्यूशंस निकालें जिनसे नेचर को नुकसान ना हो और दुनिया आगे बढ़े। फर्दर साइबर रेजिलियंस इंश्योर करनी है, नेट जीरो एमिशन पे भी जाना है जहां पे हमें एमिशन जो भी हम कर रहे हैं उसे न्यूट्रलाइज करने के भी प्रयास करने हैं। वैक्सीन गैप को ब्रिज करना है, जो अंडर डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनके पास वैक्सीन की रीच अभी भी कम है। ग्लोबल वैल्यू चेन को हमें एक बार फिर से बेहतर करना है जो कि कोविड नाइन्टीन की वजह से डिस्टर्ब हो रखी है। जो फ्रेजाइल मार्केट की इकोनॉमीज हैं, जिनकी इकोनॉमीज अभी दिक्कत में है, जो पेंडेमिक है उसकी वजह से, उन्हें हमें ह्यूमन इन्वेस्टमेंट के माध्यम से और बेटर करना है। फर्दर ये भी देखना है कि कैसे हम डेटा सोल्यूशन के माध्यम से इस पेंडेमिक को लड़ सकते हैं और बेहतर तरीके से, जो भी डेटा हमारे पास गैदर्ड है उसका इस्तेमाल करके। बात करते हैं वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के बारे में। क्लॉस स्क्वैब जी ने 1917 में इसे एस्टैब्लिश किया था। तब ये एक नॉट फॉर प्रॉफिट फाउंडेशन हुआ करता था। इनिशियली इसे यूरोपियन मैनेजमेंट फोरम नाम दिया गया था। बाद में 1987 में इसका नाम बदल के रखा गया वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। इनका बेसिक काम यह है कि दुनिया भर में जो बिजनेस, पॉलिटिकल, एकेडमिक और जो अदर लीडर्स Society के हैं, जो पूरी दुनिया या रीजनल या इंडस्ट्री एजेंडाज को शेप कर रहे हैं, उन्हें और बेहतरी दी जाए। स्विट्जरलैंड के जिनेवा में ये हेडक्वार्टर्ड है। कई सारे रिपोर्ट्स भी ये पब्लिश करते हैं, like global competitiveness report, global gender gap report, global risk report और global travel and tourism report. ये काफी इंपॉर्टेंट इनकी रिपोर्ट्स हैं।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के बारे में, यानी कि ए ए ए आई आई बी के बारे में, जो former reserve bank of India के गवर्नर रहे हैं उर्जित पटेल जी। इन्हें अभी हाल ही में वाइस प्रेसिडेंट अपॉइंट किया गया है Beijing based Asian infrastructure investment bank का, यानी कि ए आई आई बी का। ये है क्या? ये एक मल्टीलैटरल डेवलपमेंट बैंक है। मल्टीलैटरल का क्या मतलब हुआ? मल्टीलैटरल का मतलब ये है कि यहाँ पे कई सारी कंट्रीज इन्वॉल्व होती हैं। ऑब्जेक्टिव क्या है इनका? ऑब्जेक्टिव तो बेसिकली यही है कि सोशल और इकोनॉमिक आउटकम्स एशिया और बियॉन्ड के रीजन के एनहेंस किए जाएं। ध्यान दीजिएगा कि वैसे तो नाम में है एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, लेकिन इसकी मेंबरशिप या इनकी एक्टिविटीज केवल एशिया में लिमिटेड नहीं है, रेदर ये उसके बियॉन्ड भी अपनी एक्टिविटीज परफॉर्म करते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा, ध्यान दीजिएगा। फर्दर देखिए, ये कोशिश करते हैं कि सस्टेनेबल इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्ट करें, ऐसा इंफ्रा जो हमारे क्लाइमेट को नुकसान ना पहुंचाए, लंबे समय तक बना रहे और प्रोडक्टिव बना रहे, ठीक है। इसके ज़रिए लोगों को, सर्विसेज को और मार्केट को कनेक्ट करने की कोशिश की जाती है, जिससे बिलियंस ऑफ लोगों की लाइफ में बदलाव आए। इसे देखिए A I I B articles of agreement के माध्यम से स्टैब्लिश किया गया था और ये दिसंबर 2015 में इफेक्टिव हुआ। दिसंबर 2015 से ये इफेक्टिव होने के साथ ही साथ काम करने के लिए तैयार हो गया। हेडक्वार्टर्ड है चाइना के बीजिंग में और इसने अपने ऑपरेशंस को जनवरी 2016 से शुरू किया। अब यहाँ पे देखिए दिसंबर 2015 में इफेक्टिव ही हुआ है, फोर्स में ही आया है, तो काम करने की तैयारी में थोड़ा समय तो लगेगा। तो जनवरी 2016 से इसने काम करना शुरू कर दिया। वर्तमान में जो इसकी मेंबरशिप है वो 100 से ज़्यादा मेंबर्स की है, ठीक है। चाइना इसका सबसे बड़ा शेयर होल्डर है। चाइना के पास जो शेयर होल्डिंग है वो 26.61% की है। इसके बाद जो शेयर होल्डिंग है सबसे बड़ी वो India के पास है 7.6% की, रशिया 6.01%, जर्मनी 4.2%। एक बात और इंपॉर्टेंट है कि भले ही एशिया के बियॉन्ड इसमें मेंबर्स हैं, लेकिन जो एशियन कंट्रीज हैं यानी कि जो रीजनल मेंबर्स हैं उनके पास अभी भी इस बैंक की 75% शेयर होल्डिंग है और इस लिहाज से मतलब जो 75% शेयर होल्डिंग है उसके एवज में उनके पास 75% वोटिंग पावर भी है। And that is the reason कि ये इफेक्टिव बना रहता है और इसका जो नाम है एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, ये उसे जस्टिफाई भी करता है। देखिए 2019 के प्रीलिम्स में ये प्रश्न पूछा गया, आपको आइडिया लग जाएगा। AIIB के रेफरेंस में हमारे सामने तीन स्टेटमेंट थे। पहला तो ये था कि इसमें 80 से ज़्यादा मेंबर्स हैं, दूसरा कि India के पास इसकी लार्जेस्ट शेयर होल्डिंग है, और तीसरा कि इसमें कोई भी मेंबर एशिया के बाहर का नहीं है। अब आपको बताना है कि कौन सा सही है कौन सा गलत। मैं इसका जवाब नहीं दूंगा because मैं चाहता हूं कि आप इसका जवाब दें, वो भी कमेंट बॉक्स में। वैसे हमने जो आर्टिकल डिस्कस किया है इसके बेसिस पे अभी, अभी तक आपको आइडिया लग गया होगा कि इसका आंसर क्या है, लेकिन स्टिल आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। Previous year का पेपर है तो वैसे भी आपको पता होना ही चाहिए कि क्या आंसर निकल के आएगा। बताइएगा कमेंट बॉक्स में इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। हमारा next article reciprocal access agreement के बारे में है। रेसिप्रोकल एक्सेस एग्रीमेंट का मतलब यह है कि आप हमें एक्सेस दीजिए, हम आपको एक्सेस देंगे, लेकिन किस बात की? इसे शॉर्ट में कहा जा रहा है रा। जो रा है ये मिडिल पावर जो हैं, जो विलिंग हैं इंडो पैसिफिक में एक्टिव रोल प्ले करने को लेकर, उनसे संबंधित है। बेसिकली जो रा है वो एक बायलैटरल डिफेंस और सिक्योरिटी पैक्ट है। किसके किसके बीच में है अगर बायलैटरल है तो? ये बेसिकली ऑस्ट्रेलिया और जापान के बीच होने वाला एक बायलैटरल पैक्ट है। हमारे लिए सिग्निफिकेंट क्यों है? हमारे लिए सिग्निफिकेंट इसलिए है because ये दो के दोनों ही क्वाड के मेंबर हैं और बेसिकली ये क्वाड के मेंबर्स में इनहेंस होने वाला काइंड ऑफ कोऑपरेशन है। ये अभी तक आरोप लगते हैं कि India क्वाड में उतना एक्टिव नहीं है जितना एक्टिव होना चाहिए। क्वाड की ये दो मेंबर्स आपस में डिफेंस और सिक्योरिटी पैक्ट स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं, जिसके माध्यम से वो अपनी मिलिट्री ट्रेनिंग और मिलिट्री ऑपरेशन को एक साथ शेयर्ड मैनर में कंडक्ट कर पाएंगे, जिससे डिफेंस फोर्सेस को क्विकली आसानी से डिप्लॉय किया जा सकेगा और कम एडमिनिस्ट्रेशन की रिक्वायरमेंट रहेगी। फर्दर कुछ और बातें देखते हैं इसी आर्टिकल में।
रेसिप्रोकल एक्सेस एग्रीमेंट जापान का पहला ऐसा एग्रीमेंट होगा जो उन्होंने किसी भी कंट्री के साथ किया है, जिसके बाद ऑस्ट्रेलियन और जापानीज मिलिट्रीज आपस में एक साथ मिलकर काम कर पाएंगे, ना केवल डिफेंस के फील्ड में बल्कि ह्यूमैनिटेरियन एड के मामले में भी वो अच्छा काम कर पाएंगे। जो पैक्ट है वो चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के एग्रेशन की वजह से साइन किया गया है, जहां पे वो साउथ चाइना सी में लगातार एग्रेसिव होते जा रहे हैं और जो डिस्प्यूटेड रीजन्स है वहां पे मिलिटराइजेशन कर रहे हैं, मिलिट्री को अपने एक्टिव कर रहे हैं। तो इस प्रकार के डिफेंस पैक्ट बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाते हैं चाइना को काउंटर करने के लिए। हमारा next article India Denmark green strategic partnership के बारे में है। अभी हाल ही में दोनों देशों ने एक joint research and development initiate किया है, जिसके माध्यम से ग्रीन फ्यूल को इंडिया में डेवलप करने को लेकर रिसर्च की जाएगी, इंक्लूडिंग ग्रीन हाइड्रोजन। सितंबर 2020 में जब दोनों ही देशों के प्राइम मिनिस्टर्स ने वर्चुअल समिट में हिस्सा लिया था, उसी के दौरान इस स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की शुरुआत की गई थी। इसके माध्यम से दोनों ही देशों को बेनिफिट हो रहा है और हम पॉलिटिकल कोऑपरेशन, इकोनॉमिक रिलेशंस को एक्सपेंड कर रहे हैं। फर्दर जो भी ग्लोबल चैलेंजेस और अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनमें एक साथ मिलकर काम करने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ सेक्टर्स हैं जिन पर फोकस किया जा रहा है दोनों देशों के द्वारा, those are water, urban development, renewable energy, intellectual property rights. Joint action plan जो होता है इसके माध्यम से दो के दोनों ही देश जो डेनिश कंपनीज हैं बेसिकली, जिनके पास बढ़िया टेक्नोलॉजी और एक्सपर्टीज है, वो इंडिया के साथ मिलकर एयर पोल्यूशन कंट्रोल टारगेट और ऐसे इश्यूज को हैंडल करने के लिए इनिशिएटिव्स लेते हैं, प्रयास करते हैं। जो प्लान है उसमें कोऑपरेटिव एफर्ट की बात की गई है, वाटर इफिशियंसी और इंडिया डेनमार्क एनर्जी पार्क्स को स्टैब्लिश करने को लेकर भी बात की गई है। इंडिया डेनमार्क स्किल इंस्टीट्यूट भी बनाया जाएगा। हमारा next article India Israel industrial R and D and technological innovation fund I four F के बारे में है। इंडिया के जो एक्सपर्ट्स हैं वो इसराइल के साथ मिलकर इस इनोवेशन फंड के स्कोप को वाइडन करने की बात कर रहे हैं। अभी जो एट्थ गवर्निंग बॉडी मीटिंग हुई इसकी, उसी के दौरान इसके तहत देखिए तीन ज्वाइंट आर एंड डी यानी कि research and development projects approve किए गए हैं, जिनकी कीमत 5.5 मिलियन डॉलर के आसपास है। तीन जो प्रोजेक्ट्स हैं उनमें पहला तो है centrally monitored IoT nano sensors. IoT का मतलब यहाँ पे इंटरनेट ऑफ थिंग्स है, जिसके माध्यम से हम मॉलिक्यूलर डायग्नोस्टिक्स तैयार करेंगे हेल्थ केयर के लिए और स्क्रीनिंग एप्लीकेशंस के लिए। नो मोर एमओएस, एमओएस का मतलब यहाँ मॉस्किटोज से है, जिसके माध्यम से हम बायोलॉजिकल सॉल्यूशंस ऑप्ट कर रहे हैं मॉस्किटो कंट्रोल के लिए, बिकॉज ये कई सारी बीमारियों का जड़ होते हैं। आईओटी इनेबल्ड सैटेलाइट कम्युनिकेशन पर भी काम होगा, जिसके माध्यम से एग्रीकल्चर और एनवायरनमेंट का रियल टाइम डेटा कलेक्ट कर पाएंगे। ये जो इनोवेशन फंड है इसकी बात करें तो इसे काइंड ऑफ कोऑपरेशन है आई फोर एफ, जो department of science and tech है इंडिया का और इजराइल इनोवेशन अथॉरिटी है उनके बीच में। इसके माध्यम से दोनों ही देश रिसर्च एंड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स में एक साथ मिलकर काम करते हैं।
जो फोकस सेक्टर्स हैं उन पे चैलेंजेस को एड्रेस करने की कोशिश की जाती है और हम जो इनोवेशन है उसे सक्सेसफुली कमर्शलाइज करने की भी कोशिश करते हैं।
फिर बात आती है अमेरिका कंपीट्स एक्ट की। तो यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव ने एक नया इंपॉर्टेंट एक्ट लाया है जो कोशिश कर रहा है अमेरिका में मैन्युफैक्चरिंग को ग्रो कराने की। अब हमें पता है कि इंडिया में ऑलरेडी आत्मनिर्भर भारत एक अभियान है, तो ऐसा ही कुछ यूएसए में उनका खुद का एक कंपीट्स एक्ट आने वाला है जहां वो बावन बिलियन डॉलर तक का इन्वेस्टमेंट करने को तैयार है ताकि सेमीकंडक्टर प्रोडक्शन वहां पे बढ़ जाए। इसी से रिलेटेड इंडिया में न्यूज़ आई थी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी पीएलआई यानी प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम चालू की थी कि इंडिया में भी सेमीकंडक्टर बिजनेस फैले, क्योंकि अमेरिका की डिपेंडेंट बहुत ज़्यादा है चाइना के ऊपर और मोस्टली सभी कंट्रीज दुनिया की उनकी डिपेंडेंट चाइना के ऊपर बहुत ज़्यादा है सेमीकंडक्टर्स को लेकर। और सेमीकंडक्टर्स का इस्तेमाल हर चीज़ में किया जाता है, चाहे आपका मोबाइल फ़ोन हो, चाहे आपकी गाड़ियाँ हो, इवन चाहे आपके कैलकुलेटर्स हो। तो सेमीकंडक्टर्स पे मोनोपोली एक तरह की है चाइना की, तो उसके लिए अमेरिका कोशिश कर रहा है कि वो अपने नियम बदल रहा है। इंडिया के लिए रेलेवेंट इसलिए है कि वहाँ पर क्योंकि वो बदलाव हो रहे हैं, उसमें जिन लोगों की एजुकेशन क्वालिफिकेशन है जो स्टेम से आते हैं, साइंस, टेक्नोलॉजी, इकोनॉमी, मैथमेटिक्स के क्षेत्र से आते हैं, जिनकी पीएचडी इन क्षेत्र में है, उनको काफ़ी रिबेट दी जाएगी, उनको, उनको पहले वरीयता दी जाएगी वीज़ाज के केस में। और एक नया डब्ल्यू क्लासिफिकेशन होगा जो इस नए एंटिटी में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, एंटरप्रेन्योर्स के लिए भी एक नया कैटेगरी बनाया जाएगा। तो इससे इंडियन जो टैलेंट है उसको ज़्यादा अपॉर्चुनिटी मिलेगी। जो H one B visa category है अमेरिका की, जो हर साल वर्क परमिट्स दिए जाते हैं अमेरिका में आके काम करने के लिए, कुछ ऐसे लोगों को जिन कंपनीज को लगता है कि उनके वर्कर्स की रिक्वायरमेंट है वहाँ पर काम करने के लिए, जो अमेरिका में कम है तो बाहर से आके वहाँ काम कर सकते हैं। उसमें एक बड़ा सेगमेंट इंडिया का है, इंडियन लोगों का है, जो जाके एच वन बी वीज़ा पर वहाँ पर काम करते हैं। तो अब इसमें थोड़ी लिबरलाइजेशन होगी जिससे इंडियन लोगों को ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगी अमेरिका में जाके काम करने की, और फिर रेमिटेंस इंडिया में आएगी और इंडियन अपॉर्चुनिटी बढ़ेगी काम करने की, तो बेहतर होगा इंडिया के लिए, ज़्यादा वर्किंग वीज़ाज होगा। और वहाँ जो हाई स्किल्ड वर्कर्स हैं अमेरिका में उसकी थोड़ी कमी है, तो उसकी पूर्ति के लिए इंडिया से ये वीज़ा रिजीम लिबरलाइज की गई है। तो वीज़ा रिजीम असल में चार तरह की है। एच वन बी वीज़ा जो स्पेशलिटी ऑक्यूपेशन की बात करता है कि अगर आप किसी विशेष एरिया में काम कर रहे हैं, कोडिंग का क्षेत्र हो गया या एआई का काम हो गया, जो बहुत ही या, या आप सर्जन हो गए, तो वो आप स्पेशलिटी ऑक्यूपेशन में है, उसके लिए एक विशेष वीज़ा होता है H one B visa, higher education degree वाला, जो अक्सर इंडियन लोगों को मिलता है। फिर एक होता है एल वन वीज़ाज, जो कंपनी को हाई स्किल्ड वर्कर को यूएस लाने को अलाउ करते हैं सात साल तक के लिए। एल वन वीज़ा का इस्तेमाल करके आप सात साल तक के लिए ला सकते हैं। फिर H one H two B visa होता है जो फूड और एग्रीकल्चर वर्कर्स को दिया जाता है जो अमेरिका में रोजगार ढूंढ रहे होते हैं। तो H two V, H two B visa असल में बहुत स्ट्रिक्ट वीज़ा है जिसके तहत जो नॉर्मल वर्कर्स हैं वो जिससे अमेरिका जा सकते हैं, जिसका जो बहुत कम मिलता है। इसके अलावा जे वन वीज़ा है जो स्टूडेंट्स को लिया दिया जाता है स्टडी और समर प्रोग्राम्स के लिए। तो ये प्रमुख चार वीज़ाज हैं। इंडिया चाहता था कि H one B, H two B और एल वन वीज़ाज को लिबरलाइज किया जाए ताकि और इंडियंस जो वर्कर्स हैं जो काम की तलाश में अमेरिका जा सके। तो ये एक अच्छा पॉइंट है जहां इंडिया के वर्कर्स के लिए अच्छी खबर है, लेकिन फिर कम्पीट करेंगी कंपनियां इंडिया में। जो अगर इंडिया का पीएलआई स्कीम लॉन्च हुआ था सेमीकंडक्टर्स के लिए, वहाँ पर समस्या खड़ी हो सकती है। तो इंडियन कंपनी टाटा और रिलायंस ने कोशिश की है कि ताइवान के साथ वो कोलेबरेट करे इसके ऊपर। ये हो गया। अगला टॉपिक है इंडिया सेंट्रल एशिया समिट के बारे में। प्राइम मिनिस्टर इंडिया ने हाल ही में होस्ट की India Central Asia virtual summit, और ये पहली ऐसी एंगेजमेंट है जो इंडिया के और सेंट्रल एशिया के टॉप मोस्ट लीडरशिप के बीच हुई है। सेंट्रल एशिया की कंट्रीज कौन कौन सी है ये आपको पहले पता होना चाहिए। कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ताजिकिस्तान और उज्बेकिस्तान। यहाँ इनके साइड में कैस्पियन सी है। अब कैस्पियन सी से कौन कौन सी कंट्रीज लगती हैं ये आपको पता होना चाहिए। ये कैस्पियन सी है, इनसे कौन कौन सी कंट्री बाउंड्री टच कर रही है, क्योंकि अक्सर ऐसे क्वेश्चन प्रीलिम्स पूछ ले में पूछा चला जाता है कि लोकेशन वाइज क्वेश्चंस में ऐसे टॉपिक्स अक्सर आ जाते हैं। तो बात दोबारा आते हैं समिट के ऊपर, जिसका ऑब्जेक्टिव क्या था कि कोऑपरेशन कैसे बढ़े इंडिया और सेंट्रल एशिया के बीच में, उस पर फोकस करना, एनर्जी सिक्योरिटी, प्रोस्पेरिटी के ऊपर फोकस करना। अब मैं एक बात, बात बताना चाहूँगा कि दुनिया का ग्यारह परसेंट जो नेचुरल गैस का रिजर्व्स है वो असल में सेंट्रल एशिया में ही है। इस रीजन में बहुत ज़्यादा मात्रा में यूरेनियम पाया जाता है, लेकिन इंडिया सेंट्रल एशिया से कनेक्टेड नहीं है। कनेक्शन के लिए इंडिया कोशिश कर रहा है तापी गैस पाइपलाइन के थ्रू, जो कि तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया तक आने वाली गैस पाइपलाइन है। इसके अलावा इंडिया कोशिश कर रहा है चाबहार के थ्रू, जो ईरान का पोर्ट है वहाँ से अफगानिस्तान जाया जाए और वहाँ से सेंट्रल एशिया तक पहुँचा जाए ईरान के थ्रू भी। तो जो की पॉइंट्स है यहाँ पर यह है कि इस समिट को अब इंस्टीट्यूशनलाइज किया गया है, यानी हर एक दो साल पर यह समिट होगी, जिससे इंडिया और सेंट्रल एशिया के बीच में बॉन्डिंग बढ़ेगी और आपसी सहयोग बढ़ेगा। एनुअल मीटिंग होगी फॉरेन ट्रेड कल्चर मिनिस्टर्स की, सेक्रेटरीज की, और इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट एरियाज है, चाहे कनेक्टिविटी हो, डिफेंस हो, ट्रेड हो, कल्चरल कॉन्टैक्ट हो, उस पर फोकस किया जाएगा। और दोनों ही जो कंट्रीज हैं, दोनों रीजन्स हैं, सेंट्रल एशिया का रीजन और इंडिया के बीच में जिस तरह से हम और ज़्यादा people to people contact, cultural contact को बढ़ा सकते हैं, उसके ऊपर फोकस किया गया। जैसे बुद्धिस्ट एग्जीबिशंस को शोकेस किया जाएगा, काउंटर टेररिज्म को लेकर जॉइंट एक्सरसाइज होंगी और यूथ डेलीगेशन एक दूसरे को विजिट करेगा। इसके अलावा ट्रेड को बढ़ाने के ऊपर फोकस किया गया। अभी इनका ट्रेड इंडिया के साथ केवल दो बिलियन डॉलर के आसपास है, जिसमें बहुत ज़्यादा संभावना है ग्रो करने की, जिनमें तापी गैस पाइपलाइन एक इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है, जिसको लेकर तुर्कमेनिस्तान ने फिर एक बार फोकस पॉइंट भी उठाया कि भाई हम इसको और ज़्यादा डेवलप कर सकते हैं। ये बात हो गई इंडिया सेंट्रल एशिया समिट की।
अभी हाल फिलहाल में ऑब्जर्वर स्टेटस दे दिया गया है इंटरनेशनल सोलर अलायंस को। अब जैसा कि आप सभी को पता होगा कि जब भी किसी को ऑब्जर्वर स्टेटस मिलता है यूएन का, तो वो हेडक्वार्टर जो यूएन का है न्यूयॉर्क में, वहां अपना एक परमानेंट ऑफिस खोल सकता है। मतलब अब आईएसए भी आपका एक परमानेंट ऑफिस वहां पे एस्टैब्लिश कर सकता है। वैसे तो 1946 में पहला ऑब्जर्वर स्टेटस मिला था स्विस गवर्नमेंट को, उसके बाद से ही बहुत सारी आपकी रीजनल और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को यूएन ने इस तरह का स्टेटस ग्रांट किया है। कहीं न कहीं हम यूएन को as a collaborative platform use कर सकते हैं, जहां पे हम डिप्लॉयमेंट को और ज्यादा इंक्रीज कर सकते हैं सोलर एनर्जी की।
अब यहाँ पे एम हमारा ये है कि हम एक्सेस और सिक्योरिटी को इंश्योर कर सके जो भी कंट्री ट्रांजिट कर रही है from non renewable source of energy to the renewable one. अभी हाल फिलहाल में इसके 101 सिग्नेटरी हैं, जिसमें से यूएसए भी एक है। 80 ऐसे देश हैं जिन्होंने साइन भी किया और इसे रेटिफाई भी किया। तो ये आपकी एक बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। आइए अगला आर्टिकल है हमारा इंडियन ओशन डायलॉग के बारे में। अभी एट्थ एडिशन आपके आईओडी का लॉन्च किया गया है, जहां पे हमारा फोकस है इंडियन ओशन को सेफ और सिक्योर बनाने पर। ये एक आपका डिप्लोमेटिक चैनल है जिसे हम 1.5 डिप्लोमेटिक ट्रैक बोलते हैं। यहाँ पे आपके ऑफिशियल्स के साथ एनजीओज वगैरह या नॉन ऑफिशियल्स भी पार्टिसिपेट करते हैं। उसके अलावा यहाँ पे आपको ये जानना होगा जो इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन है या इंडियन ओशन जो पार्ट है आपका, वो लगभग दुनिया के आधे शिप कंटेनर्स को होस्ट करते हैं। उसके अलावा टू थर्ड जो आपके ऑयल की शिपमेंट है वो यहीं से होके जाती है। साथ के साथ आपको ये पता होना चाहिए कि यहाँ पे तीन आपके मेजर चोक पॉइंट्स हैं, जैसे हार्मोस, स्ट्रेट ऑफ हार्मोस के बारे में आप सभी जानते होंगे, स्ट्रेट ऑफ मलक्का के बारे में आप सभी जानते होंगे, और बाब अल मंडब। इन तीनों को हम चौक पॉइंट बोलते हैं। बहुत स्ट्रेटेजिकली लोकेटेड हैं ये, जो ग्लोबल ट्रेड और एनर्जी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा ये होस्ट करते हैं लगभग वर्ल्ड की वन थर्ड पॉपुलेशन को और 25% वर्ल्ड के लैंड मास को। उसके अलावा 40% वर्ल्ड का ऑयल और गैस रिजर्व आपको इन्हीं एरिया में देखने को मिलती है। अब यहाँ पे अगर बात की जाए India's initiative towards Indian Ocean rim, तो आपको ये पता होना चाहिए कि यहाँ पे हम प्राइमरी सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हैं जो छोटे-छोटे देश हैं, जैसे मालदीव्स हो गए, मॉरिशस हो गया, श्रीलंका हो गया, हम इन्हें सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हैं। उसके अलावा हमारा विजन सागर जो है उसके थ्रू हम चाइना को कंटेन करने की कोशिश तो कर ही रहे हैं, साथ के साथ अब यहाँ पे हमारा एम ये है कि हम परस्यू करें और प्रमोट करें इंडिया सेंट्रिक जियोपॉलिटिकल, स्ट्रेटेजिक और इकोनॉमिक इंटरेस्ट को। उसके अलावा यहाँ पे आपको याद रखना है इंडो पैसिफिक ओशंस इनिशिएटिव को। इसमें हम फोकस करते हैं सिक्योरिटी पे, इकोलॉजी पे और डिजास्टर रिस्क रिडक्शन पे। उसके अलावा आप याद रख सकते हैं इंडियन ओशन नेवल सिंपोजियम को, जहां पे हमारी कोशिश ये थी कि हम मरीन टाइम कॉपरेशन को और ज्यादा इन्हेंस कर सकें।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.